हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ मैथ के प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन के प्रश्न संख्या बीस को सॉल्व करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो ये वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या बीस है, एक आलू दौड़ पोटैटो रेस में प्रारंभिक स्थान पर एक बाल्टी रखी हुई है जो पहले आलू से पाँच मीटर की दूरी पर है तथा अन्य आलुओं को एक सीधी रेखा में परस्पर तीन मीटर की दूरियों पर रखा गया है। इस रेखा पर दस आलू रखे गए हैं। देखिए आकृति पाँच दशमलव छः। तो यहाँ हमने आकृति पाँच दशमलव छः बना लिया है। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ बाल्टी है और इस बाल्टी से जो पहला आलू है उसकी दूरी कितना है, पाँच मीटर है, ठीक। और इस आलू से इस आलू के बीच की दूरी है तीन मीटर, फिर इस आलू से इस आलू के बीच की दूरी है तीन मीटर और इस प्रकार से कुल दस आलू रखा गया हुआ है, ठीक है। प्रत्येक प्रतियोगी बाल्टी से चलना प्रारंभ करती है, निकटतम आलू को उठाती है, उसे लेकर वापस आकर दौड़कर बाल्टी में डालती है। दूसरा आलू उठाने के लिए वापस दौड़ती है, उसे उठाकर वापस बाल्टी में डालती है और वह ऐसा तब तक करती रहती है जब तक सभी आलू बाल्टी में न आ जाएं। इसमें प्रतियोगी को कुल कितनी दूरी दौड़नी पड़ेगी। और यहाँ पर संकेत दिया हुआ है, संकेत में क्या कहता है कि पहले और दूसरे आलुओं को उठाकर बाल्टी में डालने तक दौड़ी गई दूरी इस प्रकार से निकलेगा, ठीक है। तो हमें कुल कितनी दूरी दौड़नी पड़ेगी ये पता करना है। दोस्तों ये सवाल बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, लेकिन जितना बड़ा ये सवाल है उतना ही आसान भी है, ठीक है, लेकिन सिर्फ समझने की ज़रूरत है। इस आकृति को यदि आप समझ लेते हैं तो ये सवाल आपके लिए बहुत ही आसान हो जाता है, ठीक है। चलिए आपको समझाने का प्रयास करते हैं। देखिए प्रतियोगी यहाँ पर है, ठीक, और आलू कहाँ है, यहाँ है। तो इस बाल्टी से आलू की दूरी कितना है, पाँच मीटर। मान लीजिए कि ये बाल्टी है और यहाँ पर आलू रखा गया हुआ है, ठीक। तो यदि यहाँ से ये चलना प्रारंभ करेगी इस आलू को उठाने के लिए जो कि यहाँ पर रखा हुआ है, तो कितना मीटर चलेगी, पाँच मीटर, ठीक। फिर इस आलू को उठाकर वापस से आएगी इस तरीके से, कहाँ, बाल्टी के पास, और इस बाल्टी में आलू को रख देगी। तो पाँच मीटर इधर से और पाँच मीटर इधर से, तो कुल कितना हो जाएगा, दस मीटर, ठीक। यानी कि एक आलू को उठाने के लिए एक बार जाती है फिर वापस आती है, ठीक। तो जितना भी दूरी है एक तरफ का उसका दोगुना हो जाएगा। तो पाँच है तो क्या हो जाएगा, पाँच दूना दस मीटर। क्लियर है ये चीज़। चलिए ये हो गया पहला आलू, अब हमें क्या करना है, दूसरा आलू को उठाना है जो कि यहाँ पर रखा गया हुआ है, ठीक है। अब देखिए फिर यहाँ से वो चलना प्रारंभ करेगी, यहाँ तक आएगी तो पाँच मीटर और यहाँ तक आएगी तो तीन मीटर और बढ़ जाएगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक। तो टोटल यहाँ से यहाँ तक का दूरी क्या हो जाएगा, पाँच तीन आठ मीटर। तो इस आलू को उठाकर वापस से इस बाल्टी में रखेगी तो एक तरफ से आठ मीटर और फिर दूसरे तरफ से आठ मीटर, तो आठ दूना क्या हो जाएगा, सोलह मीटर। तो ये कैसे निकलेगा, तो देखिए दो से गुना कर देंगे, किसमें, पाँच मीटर यहाँ से यहाँ तक प्लस यहाँ से यहाँ तीन मीटर, तो पाँच तीन आठ, आठ दूना सोलह मीटर हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा दूसरे आलू के लिए। अब यदि हमें तीसरा आलू उठाना है तब क्या होगा, देखिए प्रतियोगी यहाँ पर है बाल्टी के पास, अब यहाँ से यहाँ तक आएगी तो पाँच मीटर, यहाँ तक आएगी तो तीन मीटर, और फिर इस आलू से इस आलू की दूरी क्या हो जाएगा, तीन मीटर। तो पाँच यहाँ से यहाँ तक, तीन यहाँ तक आने में, तो पाँच और तीन क्या हो जाएगा, आठ, और यहाँ से यहाँ फिर तीन है, तो कुल दूरी हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक की, वो क्या हो जाएगा, पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह, कितना हो जाएगा। तो इसमें दो से गुना कर देंगे क्योंकि वापस रखना भी है, तो एक तरफ से ग्यारह मीटर और फिर दूसरे तरफ से ग्यारह मीटर, तो ग्यारह दूना क्या हो जाएगा, बाईस मीटर, ठीक। तो दो गुने पाँच यहाँ से यहाँ प्लस तीन यहाँ से यहाँ और प्लस का तीन यहाँ से यहाँ, क्लियर है। तो तीन तीन छः पाँच ग्यारह, ग्यारह दूनी क्या हो जाएगा, बाईस मीटर, ये हो जाएगा तीसरे आलू के लिए, ठीक। इस प्रकार से क्या करना है, दस आलू रखा गया हुआ है, दसों आलू को हमें वापस से बाल्टी में रखना है उठाकर, ठीक है। तो इस प्रकार ये क्या बन जाएगा, एक एपी बन जाएगा, ठीक है। चलिए इसको बनाते हैं। तो लिखेंगे हल प्रश्नानुसार एक प्रतियोगी पहला आलू, दूसरा आलू, तीसरा आलू, इसी प्रकार से कितने आलू हैं, दस आलू हैं, उठाती है। प्रतियोगी द्वारा तय की गई दूरियां। देखिए यहाँ हमने आपको निकाल कर बताया था कितना है, दो गुने पाँच कॉमा दो गुने पाँच प्लस तीन कॉमा दो गुने पाँच प्लस तीन प्लस तीन। ठीक, इसी प्रकार से कितने आलू रखे गए हैं, दस आलू रखे गए हैं। ठीक, अब ये दूरी क्या हो जाएगा, दो पंचे दस कॉमा पाँच तीन आठ दूना सोलह कॉमा पाँच तीन आठ तीन ग्यारह दूना बाईस कॉमा डॉट डॉट डॉट। क्या है ये, इतना है जो कि क्या है, समांतर श्रेणी में है। क्यों है, क्योंकि इसका सार्वंतर बराबर है। देखिए दस और छः सोलह, सोलह छः बाईस, समांतर श्रेणी में है। और जब समांतर श्रेणी में है तो क्या करेंगे, प्रथम पद क्या हो जाएगा इसका, ए यानी दस, यहाँ प्रथम पद यानी ए का मान क्या हो जाएगा दस, सार्वंतर यानी डी का मान क्या होता है A two minus A one. A two कितना है सोलह, दूसरा पद सोलह और पहला पद है दस। सोलह में से दस माइनस करेंगे तो कितना आएगा छः। तथा पदों की संख्या, पदों की संख्या यानी कि एन का मान कितना है, तो दस आलू है। ठीक, तो एन का मान हो जाएगा दस। अब हमें क्या ज्ञात करना है, तो हमें ज्ञात करना है, देखिए यहाँ प्रतियोगी को कुल कितनी दूरी दौड़नी पड़ेगी यानी कि एस एन का मान। तो यहाँ लिखेंगे, इसलिए एन पदों का योग यानी एस एन का मान, तो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन बटा दो इंटू दो ए प्लस एन माइनस एक गुने डी। तो एन का मान कितना है, दस बटा में दो इंटू दो गुने ए का मान कितना है, दस प्लस एन का मान दस माइनस का एक और डी का मान कितना है, छः। देखिए यहाँ इसको काट सकते हैं, दो पंचे दस, दस दूना बीस प्लस दस में से एक माइनस करेंगे कितना आएगा, नौ, और नौ छक चौवन, तो पाँच चौवन और बीस क्या होगा, चौहत्तर। अब क्या करना है, पाँच से चौहत्तर में गुना कर देना है। चलिए यहाँ गुना कर लेते हैं, चौहत्तर में पाँच से, तो पाँच चौका बीस का शून्य हासिल दो, पाँच सत्ते पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, कितना आया, तीन सौ सत्तर। ठीक, तो लिख सकते हैं अतः प्रतियोगी द्वारा तय की गई दूरी कितना है, तीन सौ सत्तर मीटर है। ठीक, और यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का जवाब देने का। और दोस्तों हमने पिछले साल तक पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर रखा है, जिसका अलग-अलग प्रश्नावली के हिसाब से प्लेलिस्ट बना हुआ है और उस प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर प्लेलिस्ट में दिया गया हुआ है। यदि आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट प्लेलिस्ट से भी देख सकते हो। तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।